सो गाईज आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप Android Mobile यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो अपना Mobile डाटा ओन करते हैं तब Mobile डाटा ओन करने के बाद भी आप जो है अपना Internet यूज़ नहीं कर पाते हैं तो इस problem का solution क्या है आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ डीटेल में तो इस वीडियो में आट तक बने रहेगा आप वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यहाँ पर आपके पास किसी भी ब्रांट का Mobile हो यहाँ पर Mobile Data Own होने के बाद भी आपका Internet Working नहीं कर रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको Mobile की Setting में आ जाना है Mobile की Setting में आने के बाद यहाँ पर उपर की तरफ आपको देखने को मिल रहा है Mobile Network इस पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे आप Mobile Network को Open करेंगे Open करने के बाद आपको देखने को मिलेगा Access Point Name अब Access Point Name को आपको Open करना है यहाँ से open करने के बाद आपको एक arrow का निशान दिख रहा है, इस पर click करिएगा इस पर click करने के बाद आपको नीचे more का option देखने को मेरे इस पर click करिएगा और यहाँ पर delete apn कर दीजिएगा अब आप देख सकते हैं delete apn हो चुका है अब यहाँ से reset है, reset पर click करिएगा restoring default हो चुका है अब यह apn setting आ चुकी है नहीं, इस पर आपको click कर दीना है अब देख सकते हैं, यह new apn setting है जो हमने यहाँ से select कर दी है आपको सबसे पहले यही काम करना होगा, आप देख लीजिएगा जो यह apn setting है, यहाँ से select हो चुकी है, अब यहाँ से directly आपको back आ जाना है अब आपको अपना mobile data क्या करना है, एक बर on करना है, फिर बंद करना है, फिर से on करके देख लेना है, यहाँ पर आपको जो internet है, वो work करने लगेगा आपको कोई भी problem face करनी नहीं पड़ेगी, तो सबसे पहला solution आपको यही करना होगा and second काम आपको क्या करना है, अगर आपकी problem फिर भी solve नहीं होती है तो, उसके लिए आपको, आपके mobile में एक airplane mode होता है, जिसको हम flight mode बोलते है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, connecting and sharing के option में तो, यहाँ पर इसको एक बार enable कर देना है, जैसे आप इसको enable करेंगे, आप देखेंगे आपके जो भी sim वगएरा डाल रखी होगे, वो towers वगएरा वहाँ से चले जाएंगे आप इसको मैं बंद करता हूँ, तो आप देखेंगे, वो network वगएरा जो है, towers वगएरा, वो refresh हो कर आ चुके है अब मैं यहाँ पर अपने mobile data का अगर own करूँगा, तो मेरा internet यहाँ पर मैं use कर पाऊँगा क्योंकि यहाँ पर refresh हो चुका है, मेरा जो भी network वगएरा है, कई बार network tower जैसे भी यह problem face करनी पड़ती है सो गाइस बस आपको यही कुछ solutions को apply करना होगा, आप देखेंगे, आपका internet जो है, वो mobile data own करने के बाद जो है, work करने लगेगा सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, अगर आपको फिर भी कोई problem face करनी पड़ते हैं, मुझे comment box में जुरूर बताएगा, मैं आपके लिए कोई दूसरा solution लेकर आऊँगा सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं next वीडियो में, till then bye bye, take care, love you all